अस्सलामुअलैकुम, my self Faisal Shabbir. क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक हैं? तो हमारे पास आ चुका है boya की तरफ से उनका एक latest dual channel wireless microphone package BOYAMIC। तो इस पैकेज में आपको मिलते हैं बहुत से प्रीमियम फीचर्स। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं, यूट्यूबर हैं, फ्रीलांसर हैं, वीडियोग्राफर हैं, तो ये wireless microphone सेटअप आप लोगों के लिए एक बेस्ट बजट और परफेक्ट ऑप्शन है। तो चले क्विकली इसे अनबॉक्स करके इसके फीचर्स और इसे कैसे यूज करना है इस बारे में जानते हैं। एक अदद क्विक स्टार्ट गाइड देखने को मिलती है। इसके बाद हमें देखने को मिलता है एक अदद वारंटी कार्ड एंड फाइनली हमें देखने को मिलता है boya mic wireless charging case और इसमें हमें देखने को मिलते हैं हमारे दो ट्रांसमीटर्स। इसके बाद हमें देखने को मिलते हैं दो कनेक्टर्स, एक आईफोन डिवाइसेस के लिए और एक एंड्रॉइड डिवाइसेस के लिए। और बॉक्स में हमें जो लास्ट आइटम देखने को मिलती है वो है हमारा रिसीवर। तो कुल मिला के आपको बॉक्स में बहुत कुछ देखने को मिल जाता है। वैसे boya ने इतने से बॉक्स में काफी कुछ रख दिया है, है ना इंप्रेसिव। इस wireless microphone का जो सबसे ज्यादा धमाकेदार फीचर है वो है इसकी ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग। तो इन wireless microphones में आपको मिलती है एट जीबी की जबरदस्त मेमोरी, जिससे आप कर सकते हैं बिना किसी डिवाइस को यूज किए पूरे 15 आवर्स की ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग। आपको डिस्टेंस रेंज की प्रॉब्लम है, आपको सिग्नल लूज होने का डर है, आप कोई भी डिवाइस यूज नहीं करना चाहते तो आप डायरेक्ट इनके अंदर ही रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है इसका रिकॉर्डिंग बटन। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं तो आपकी यहाँ पे रेड लाइट ऑन हो जाती है। It means कि आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। आप अपने फोन और कैमरे को जहाँ पे मर्जी रख दें, जितनी डिस्टेंस पे मर्जी रख दें, इसी microphone के अंदर आपकी बिल्ट इन रिकॉर्डिंग होती रहेगी पूरे फिफ्टीन आवर्स तक। रिकॉर्डिंग कंप्लीट होते ही आप इसको दोबारा से प्रेस कर देंगे तो आपकी रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाएगी। इसके बाद सिंपली आप टाइप सी केबल के साथ अपने लैपटॉप पीसी से कनेक्ट करके अपनी रिकॉर्डिंग को कॉपी पेस्ट कर लेंगे। तो मेरे हिसाब से ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग इस boya mic package का एक सबसे जबरदस्त और मेन फीचर है, क्योंकि इसमें कंटेंट क्रिएटर्स की सबसे बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो चलें अब बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसके डिजाइन और इसके फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है total premium plastic matte finish, build quality काफी सॉलिड है। तो फ्रंट पे आपको boya की ब्रांडिंग और चार्जिंग इंडिकेटिंग लाइट देखने को मिलती है। बॉटम पे आपको वायरलेस चार्जिंग सेटअप देखने को मिलता है। बैक साइड पे आपको fast type C charging port देखने को मिलती है और मैग्नेट भी काफी सॉलिड है। रिसीवर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दो ट्रांसमीटर की लाइट देखने को मिलती है कि वो कनेक्ट है या नहीं। और यहाँ पे हमें देखने को मिलती है high resolution OLED screen. Right side पे आपको एक आउटपुट और हेडफोन जैक की पोर्ट देखने को मिलती है। बॉटम पे आपको चार्जिंग केस के चार्जिंग पॉइंट्स और एक टाइप सी पोर्ट देखने को मिलती है। और यहाँ लेफ्ट साइड पे आपको मेन मेन्यू का बटन और एक पावर बटन मिल जाता है। ये भी total premium plastic matte finish में है और बिल्ड क्वालिटी भी जबरदस्त है। ये है हमारे microphone ट्रांसमीटर्स। दिखने में दोनों बिल्कुल सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। इसकी लेफ्ट साइड पे आपको एक पावर बटन, एक नॉइज कैंसिलेशन का बटन और एक रिकॉर्डिंग का बटन मिल जाता है। टॉप पे आपको microphone ग्रिल और एक हेडफोन आउटपुट पोर्ट मिल जाती है। बॉटम पे चार्जिंग पॉइंट्स और बैक साइड पे आपको कॉलर क्लिप के साथ साथ एक और चीज देखने को मिलती है, वो है इस पे लगा हुआ मैग्नेट। अगर आप इस wireless microphone को अपनी शर्ट के अंदर रखना चाहें, शो ना करना चाहें, तो then आप इस मैग्नेट का यूज करेंगे और microphone को शर्ट के अंदर रखने के बाद इसे सिंपली इस तरह से अटैच कर लेंगे। इसके रिसीवर पे आपको देखने को मिलते हैं बहुत से अमेजिंग फीचर्स। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है इसका मेन्यू बटन, जिसके जरिए आप इसके बहुत से फंक्शंस को इजीली मैनेज कर सकते हैं।
आपने जिस भी फंक्शन में एंटर करना हो आप इसे होल्ड करके रखेंगे तो देन आप उस फंक्शन में एंटर हो जाते हैं। इसके बाद आप जैसे चाहें उस फंक्शन को अपनी मर्जी के मुताबिक एडजस्ट कर लें।
इसके अलावा इसमें आपको मिलती है वर्सेटाइल रिकॉर्डिंग मिस्ट्री, वो भी तीन डिफरेंट आउटपुट मोड्स के साथ,
जिसे आप इसके मेन्यू बटन से इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखें, हम मेन्यू में आ जाते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है सेफ्टी ट्रैक मोड, इसके बाद आपको देखने को मिलता है मोनो मोड, देन आपको देखने को मिलता है स्टीरियो मोड। तो यहाँ से आप अपनी नीड के मुताबिक अपनी मर्जी का ऑडियो एक्सपीरियंस चूज करके उसके साथ रिकॉर्डिंग शुरू कर सकते हैं।
तो ट्रांसमीटर्स को रिसीवर के साथ पेयर कैसे करना है वो भी इंतहाई आसान है।
रिसीवर पे भी दोनों लाइट्स ब्लिंक कर रही हैं, इट मींस कि ये पेयर नहीं है या ऑफ है, तो इनको आपने ऑन कर लेना है। ये चंद ही सेकंड्स में ऑटो पेयर हो जाते हैं, आपको पेयर करने की जरूरत हरगिज नहीं। ये देखिए हमारी लाइट स्टिल हो चुकी हैं, इट मींस कि ये पेयर हो चुके हैं। और बिलफर्ज ये ऑटो पेयर ना हो तो आप इसको सिर्फ पांच सेकंड के लिए प्रेस करके रखेंगे, ये पेयर हो जाएंगे। स्टिल ब्लू लाइट पेयरिंग की अलामत है। जब आपका नॉइज कैंसिलेशन फीचर ऑन होता है तो देन ये लाइट ग्रीन हो जाती है। इसको वापस ब्लू करते हैं और जब आप अपने microphone की ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग को ऑन करते हैं तो यहाँ पे एक और लाइट है, वो रेड हो जाएगी। ये देखें, ये हमारी ऑन बोर्ड रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये है इसके इंडिकेटिंग लाइट्स के फीचर्स।
इसके अलावा इसमें आपको मिलता है नॉइज कैंसिलेशन जैसा अमेजिंग फीचर। आप हर तरह के एनवायरनमेंट, फिर चाहे आप शोर वाली जगह पे खड़े हैं, भीड़ में खड़े हैं, बैकग्राउंड पे बहुत ज्यादा नॉइज है, गाड़ियों का शोर है, इसके साथ आप कर सकते हैं नीट एंड क्लीन रिकॉर्डिंग। तो इसका नॉइज कैंसिलेशन फीचर कैसा काम करता है ये जानने के लिए चलते हैं बाहर और इसको टेस्ट कर लेते हैं।
तो मैं आ चुका हूँ स्टूडियो की छत पे इस microphone के नॉइज कैंसिलेशन फीचर को टेस्ट करने के लिए कि अगर आउटडोर शूटिंग करनी पड़ जाए तो इसका नॉइज कैंसिलेशन फीचर कैसा काम करेगा। आपको बैकग्राउंड में बहुत सी नॉइज फील हो रही होगी, तो मैं इस microphone के नॉइज कैंसिलेशन फीचर को ऑन करता हूँ, उसके बाद देखते हैं आवाज़ कैसी आती है। ये मैंने इसके नॉइज़ कैंसिलेशन फीचर को ऑन कर दिया है। अब आप ऑब्जर्व करें कि आपको आवाज़ कैसी आ रही है, पहले कैसी आ रही थी। अगर तो आप लोगों को आवाज़ में बहुत सा डिफरेंस फील हो रहा है तो इसका मतलब ये microphone आउटडोर वीडियो शूटिंग के लिए ज़बरदस्त है। मैं एक बार फिर से नॉइज़ रिडक्शन को ऑफ करता हूँ, फिर ऑन करता हूँ, आप दोबारा से चेक करें। ये मैंने इसके नॉइज़ रिडक्शन फीचर को ऑफ कर दिया है। अब मैंने नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑन कर दिया है। डिफरेंस आप लोगों के सामने है, यहाँ से आप ऑब्जर्व कर लें।
अब ये wireless mic है तो डिस्टेंस पे बात करना तो मस्ट है। तो इसमें आपको मिलती है ऑलमोस्ट 200 मीटर जैसी जबरदस्त डिस्टेंस रेंज। आप रिसीवर को अपने फोन पे कैमरा पे लगा के पूरे 200 मीटर की रेंज तक इसको इजीली यूज कर सकते हैं, वो भी नॉइजलेस और बिना एक भी सिग्नल ड्रॉप किए। तो इसकी रेंज वाकई परफेक्टली काम करती है या नहीं, ये जानने के लिए चलते हैं आउटडोर।
तो ये है इसकी आउटडोर साउंड क्वालिटी। अब इसकी रेंज को चेक कर लेते हैं। तो मैं आ चुका हूँ तकरीबन तीस मीटर की रेंज पे, उम्मीद है आवाज़ परफेक्टली रिकॉर्ड हो रही होगी। तो मैं आ चुका हूँ तकरीबन पचास मीटर की रेंज पे, उम्मीद है आवाज़ अभी भी परफेक्टली रिकॉर्ड हो रही होगी। तो अब मैं आ चुका हूँ तकरीबन 75 मीटर की रेंज में, उम्मीद है आवाज़ अभी भी परफेक्टली रिकॉर्ड हो रही होगी। तो ये मैं आ चुका हूँ तकरीबन 100 मीटर की रेंज में, उम्मीद है हमारी आवाज़ अभी भी परफेक्टली रिकॉर्ड हो रही होगी। अगर इतनी डिस्टेंस पे भी हमारी आवाज़ परफेक्टली रिकॉर्ड हो रही है तो इट मीन्स कि ये microphone आउटडोर शूटिंग में इतनी डिस्टेंस पे भी परफेक्टली काम कर रहा है। आप बेफिक्र होकर आउटडोर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं।
तो आप इनको एज ए पॉडकास्ट या इंटरव्यू भी यूज़ कर सकते हैं मोनो और स्टूडियो मोड पे। तो मैंने इनको स्टूडियो मोड पे सेट कर दिया है। इसका फ़ायदा क्या है, अभी आपको आपके स्पीकर के एक साइड से आवाज़ आ रही है और अब आपको दूसरी साइड से आवाज़ आ रही है। ये है इसका ड्यूल चैनल सेटअप। आप इसको मोनो पे, स्टीरियो पे जैसे चाहें यूज़ कर सकते हैं।
लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से आपको डिफरेंट आवाज आएगी। तो ये wireless microphone सेटअप आप अपने लैपटॉप, पीसी, मैकबुक के साथ, अपने आईफोन और एंड्रॉइड के साथ और अपने पास मौजूद किसी भी कैमरा के साथ इजीली अटैच कर सकते हैं।
पेयरिंग के दो तरीके हैं, पहला है ब्लूटूथ और दूसरा है ये कनेक्टर्स। आप कनेक्टर को इजीली यहाँ पे प्लग करके देन अपने पास मौजूद किसी भी फोन के साथ आप इसको अटैच कर लें और ये लें जी, आपका microphone प्लग हो चुका है। इसके बाद आप जैसे चाहें रिकॉर्डिंग करें, ये आपको परफेक्ट परफॉर्मेंस देगा आपके हर फोन के ऊपर। आप इसे बड़ी आसानी के साथ अपने पास मौजूद किसी भी कैमरे के साथ भी अटैच कर सकते हैं। इस क्लिप को सिंपली आपने ओपन करके यहाँ पे इंसर्ट कर लेना है। इसके बाद बॉक्स में जो केबल मौजूद है वो आपने प्लग कर लेनी है अपने कैमरे के साथ और लें जी, आपका wireless boya mic sound setup आपके कैमरे के साथ अटैच हो चुका है। अब आप जैसे चाहें इसके साथ रिकॉर्डिंग करें। इसके अलावा आप इनको वायरलेसली भी कनेक्ट कर सकते हैं इनके ऐप के जरिए। आपको एंड्रॉइड के प्ले स्टोर और एप्पल के ऐप स्टोर पे ऐप्स मिल जाएंगे boya और boya साउंड के नाम से। आप इनमें से कोई भी यूज कर ले। मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ऐड डिवाइस पे क्लिक करने के बाद आप इसको इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे शो हो जाए आप इस पे क्लिक करें और आपका वायरलेस सेटअप फौरन ही पेयर हो जाता है। यहाँ पे आप डिफरेंट टाइप की सेटिंग कर सकते हैं, जैसे volume adjustment, mono stereo, display time out की सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपके दोनों ट्रांसमीटर यहाँ पे शो हो जाते हैं। आप उनके microphone वॉल्यूम को इजीली यहाँ पे सेट कर सकते हैं। नॉइज कैंसिलेशन फीचर को ऑन करना चाहें, ऑफ करना चाहें, डायरेक्टली कर सकते हैं यहीं से। तो कनेक्टर के जरिए कनेक्ट कर लें या वायरलेसली कनेक्ट कर लें, दोनों ऑप्शन मौजूद हैं।
अगर आप इसको यहाँ पे शो नहीं करना चाहते तो आप इसके मैग्नेट को यूज कर सकते हैं, जिससे ये microphone आपको नजर ही नहीं आएगा। लें जी, हमारा microphone गायब हो चुका है। इस तरह भी आप इसको यूज कर सकते हैं अगर आप चाहें तो।
और अगर आप इस microphone को अपनी शर्ट पे शो नहीं करना चाहते तो आप इस लेवेलियर माइक का यूज कर सकते हैं बड़ी आसानी से। जैसे इसे प्लग कर ले अपने microphone में और आप इसे अटैच कर सकते हैं अपने कॉलर के साथ।
तो इस पैकेज के साथ आप कितनी देर रिकॉर्डिंग कर सकेंगे, आपको बैटरी बैकअप कितना मिलने वाला है?
तो इस चार्जिंग केस में आपको मिलता है ऑलमोस्ट 50 से 56 आवर्स का जबरदस्त बैटरी बैकअप। ये ट्रांसमीटर्स एक बार चार्ज होने के बाद ऑलमोस्ट 10 आवर्स का प्लेबैक टाइम देते हैं, जिससे कुल मिला के आपको मिला 20 आवर्स का टाइम। और ये चार्जिंग केस इन ट्रांसमीटर्स को ऑलमोस्ट 2 से 3 मरतबा इजीली चार्ज करने की फुल कैपेसिटी रखता है, जिससे आपको मिलता है ऑलमोस्ट 50 आवर्स का तगड़ा बैटरी बैकअप। तो अगर आप एक रेगुलर कंटेंट क्रिएटर हैं तो यूं समझ लें कि आपके पास पूरे एक हफ्ते का बैटरी बैकअप मौजूद है इस पैकेज में। ये भी इसका एक जबरदस्त और प्रीमियम फीचर है कि आप अपने पास मौजूद किसी भी वायरलेस चार्जर या वायरलेस पावर बैंक के साथ इस microphone को इजीली चार्ज कर सकते हैं। सिंपली चार्जिंग केस को वायरलेस प्लेट पे रखें और आपकी चार्जिंग फौरन स्टार्ट हो जाएगी। ये देखें, बिना किसी वायर के हमारा ये चार्जिंग केस चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है। तो आप इसको वायरलेसली भी इजीली चार्ज कर सकते हैं।
बाकी आपने टॉप शॉट के अलावा फेस रिकॉर्डिंग में जितनी भी वॉइस सुनी है वो सब की सब मैंने इसी wireless microphone से रिकॉर्ड की है। इसकी साउंड क्वालिटी का अंदाजा आप यहीं से लगा सकते हैं कि इसका साउंड आपको कैसा फील हो रहा है। तो इसके जरिए आप चाहें तो पॉडकास्ट करें, स्टूडियो रिकॉर्डिंग करें, आउटडोर रिकॉर्डिंग करें, vlogging करें, गेमिंग करें, लाइव स्ट्रीमिंग करें, जो भी आप करना चाहें इसके जरिए आप इजीली कर सकते हैं। वाइड कंपेटेबिलिटी रेंज आपको मिलती है, ऑलमोस्ट दुनिया के तमाम गैजेट के साथ इजीली पेयर हो जाते हैं। बैटरी बैकअप और डिस्टेंस रेंज इसकी आउट क्लास है, बिल्ड क्वालिटी और मटेरियल भी सॉलिड है, डिजाइन भी आउट क्लास और गुड लुकिंग है। और इन सबसे बढ़ के boya ने इस wireless microphone पैकेज में बहुत कुछ दे दिया है, जिससे हर तरह के कंटेंट क्रिएटर की तमाम नीड्स पूरी हो जाती हैं। अब अगर बात करें परचेजिंग और इसकी प्राइस के बारे में, तो इसकी प्राइस यूएसडी में है और आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान में डॉलर फ्लक्चुएट होता रहता है, इसलिए मैंने इसकी प्राइस डिटेल और इसका परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है। हर तरह के कंटेंट क्रिएटर, यूट्यूबर, व्लॉगर, पॉडकास्टर के लिए मेरी तरफ से स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है और सबसे बेस्ट गैजेट है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो और boya का all new dual channel wireless microphone package, comments में लाजमी बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे क्लिक कर लें। जिंदगी रही तो फिर से मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।